पूरी दुनिया इस वक्त खतरनाक महामारी कोरोना से जूझ रही है। दुनिया के कई देश इस बीमारी से निपटने के लिए इसका वैक्सीन बनाने में जुटे हुए हैं, लेकिन अब तक सफलता हाथ नहीं लगी है और कोरोना का प्रकोप दिन पर दिन बढ़ता जा रहा है। ऐसे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं दुनिया भर को मौत का तोहफा देने वाले चीन के वुहान शहर की एक बात, जहां खड़ी एक कार कुछ मैसेज देती हुई नजर आ रही है। आखिर क्या लिखा है इस कार पर? कई दिनों से कार के ऊपर जमी धूल पर लिखे इस मैसेज का आखिर क्या मतलब है? क्या ये दुनिया के लिए कोई मैसेज है या फिर कोरोना का कोई संकेत? हम आपको बताते हैं सच क्या है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि सबसे पहले कोरोना की शुरुआत चीन के वुहान शहर से हुई, जहां से तेजी से फैलता हुआ कोरोना पूरी दुनिया को अपनी जद में ले चुका है। अब आते हैं उस कार पर और उस पर लिखे मैसेज पर। ये कार खड़ी है चीन के हेनान प्रांत के रेलवे स्टेशन की पार्किंग में। यहाँ खड़ी कार पर एक मैसेज लिखा हुआ है जो इन दिनों सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। ये मैसेज चीनी भाषा में लिखा हुआ है और आप जानते हैं कि इस पर क्या लिखा है। इस मैसेज में लिखा है कि फाइटिंग और सुरक्षित वापस आना, यानी कि ये मैसेज कोरोना वॉरियर्स के लिए लिखा गया है और कहा गया है उनके लिए कि कोरोना से डटकर मुकाबला करें और सुरक्षित वापस आएं। ये मैसेज लोगों का हौसला बढ़ाने के लिए लिखा गया है। आपको बता दें, एक कार पिछले चार महीनों से यहाँ खड़ी लोगों को कोरोना वायरस से लड़ने का मैसेज देती हुई नजर आ रही है। कार मालिक वुहान में है और पूरी तरह सुरक्षित है। कार मालिक के दोस्त ने कार को ले जाने की कोशिश की, लेकिन लॉकडाउन के चलते ऐसा नहीं हो सका। पिछले चार महीने से ये खड़ी कार एक मैसेज लोगों को दे रही है। इस बात की जानकारी चीनी मीडिया सीजीटीएन ने भी दी है और ये कहा है कि ये कार पिछले चार महीने से खड़ी हुई है, इस पर एक मैसेज लिखा हुआ है जो इन दिनों सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। तो देखा आपने, कार पर जमी धूल पर लिखा एक मैसेज किस तरह से लोगों को कोरोना से लड़ना सिखा रहा है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.